हम मसाला बनाएँगे, उसके लिए एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी, सूखी हुई कसूरी मेथी। इसमें डालें एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, कोरिएंडर पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर या आधा छोटा चम्मच पेपरिका, जो भी अवेलेबल है वो डाल दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों ही तीखे होते हैं। इसमें डालें एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, one by four teaspoon turmeric, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर डाल दिया। तो ये मसाला हमारा रेडी है, कड़ी पाउडर रेडी है। इसमें डालें दो टेबल स्पून वेजिटेबल ऑयल, एक छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर, दालचीनी, दो लौंग, दो काले लौंग डाले हैं मैंने और एक इंच दालचीनी डाली है। दालचीनी और लौंग को भून लें तेल में ताकि फ्लेवर आ जाए। अब हम इसमें डालेंगे मसाला। तो मसाले के साथ वेजिटेबल स्टॉक रेडी रखिएगा। ये मैंने आधा कप इसमें shakarkandi डाली है, स्वीट पोटैटो आधा कप shakarkandi. इसे मैं पका लें तेल में पाँच से छः मिनट तक ताकि आधा गल जाए। तो ये रहा हमारा मसाला और 500 हंड्रेड एम एल वेजिटेबल स्टॉक इस्तेमाल करेंगे। मसाला जले नहीं, इसीलिए वेजिटेबल स्टॉक रेडी रखें। जैसे ही मसाला पक जाएगा फ़ौरन से हम वेजिटेबल स्टॉक डाल देंगे। तो इसमें मसाला डाल दें और 30 सेकंड के लिए सिर्फ भूनें, ज़्यादा नहीं, फ्लेम लो पे रखें। और अब हम इसमें ये वेजिटेबल स्टॉक डाल देंगे ताकि मसाला जले नहीं। धीरे धीरे करके पूरी वेजिटेबल स्टॉक डालेंगे। तो पहले मैंने थोड़ी डाली, मिक्स करी है इसके साथ, मिक्स करें इसको, मसाला जलना नहीं चाहिए। तो ये देखें मेरा मसाला बिल्कुल नहीं जला। और ये अब हम इसमें बची हुई सारी वेजिटेबल स्टॉक डाल देंगे। तो टोटल 500 एम एल वेजिटेबल स्टॉक है, ये इसमें डाल दें पूरी वेजिटेबल स्टॉक 500 एम एल। तो ये मैंने पूरा डब्बा इसमें डाल दिया, ये 500 एम एल का आता है। हम कर इसमें पानी इस्तेमाल नहीं करेंगे रेसिपी में, बस इसी से ही हमारी कढ़ी बन जाएगी वेजिटेबल स्टॉक से ही। अब ये shakarkandi गल गई है, अब हम इसे मिक्सी में डाल देते हैं और इसे ब्लेंड कर लें, इसकी प्यूरी बना लें, यही हमारी gravy बनेगी। तो gravy का जो बेस है वो shakarkandi है। अब हम इसे ब्लेंड कर लेते हैं। तो ये, ये मैंने ब्लेंड कर लिया, इसे साइड में रखें। इसमें डालें एक टेबल स्पून बटर, फ्लेम हाई है तो धुआँ निकल रहा है। इसमें डालें एक प्याज, एक गाजर, वन ऑनियन, वन कैरेट, दोनों को थोड़ा फ्राई कर लें। अब मैं tempeh इस्तेमाल कर रही हूँ, जो प्लांट बेस्ड मीट होता है वो इस्तेमाल कर रही हूँ, वन बाय फोर कप। तो वो भी मैं अब इसमें डालूँगी और इसे भी उसके साथ फ्राई करूँगी। तो ये देखें ये tempeh है, ये बाज़ार में मिलता है, प्लांट बेस्ड मीट है, वन बाय फोर कप। और अब हम इसे मिक्स करेंगे और इसे भी फ्राई करें चार से पाँच मिनट तक, ताकि सारी सब्जियों का थोड़ा कच्चापन चला जाए। पाँच से छः मिनट तक इसे फ्राई करें।
और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने gravy ब्लेंड की थी ना, वो पूरी gravy इसमें डाल दें। डाल दी ये मैंने पूरी gravy इसमें। इसमें हम नमक नहीं डालेंगे क्योंकि वेजिटेबल स्टॉक नमकीन होती है तो उसमें इनफ नमक होता है कि अगर आप डालेंगे तो एक्स्ट्रा हो जाएगा। तो मैं नमक नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरी वेजिटेबल स्टॉक में नमक है, नमकीन है ये सब्ज़ी। अब हम इसे लो गैस पे 20 मिनट पकाएंगे, फिर सर्व करेंगे चावलों के साथ। तो ये पक गई है, ये देखें 20 मिनट हो गए हैं, सारी सब्जियां भी गल गई हैं। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं, चावलों के साथ सर्व करें इसे। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। Thank you for watching. Yummy recipe is ready to enjoy and serve with rice, plain rice. Thank you.